आपको 5 स्टार का AC लेना चाहिए या 3 स्टार का? क्या ज़्यादा स्टार रेटिंग वाले इंवर्टर AC को खरीदने का कोई फायदा है? इस वीडियो के थुरू हम आपको ये इडेंटिफाइ करने में हेल्प करेंगे कि आपको कौन सा AC लेना चाहिए 5 स्टार या 3 स्टार इसको हम एक एक एक्जामपल के साथ लेते हैं जिसमें दो कंजियूमर्स है अमित और अमरिता अमित ने 3 स्टार इंवर्टर AC खरीदा है ज तो क्या इन AC से इनके इलेक्टर सिटी बिल में कुछ डिफरेंस होगा आईए इसे एक सिंपल सी कैलकुलेशन से समझते हैं अमित का 3 स्टार इंवर्टर AC प्यार ओफ एनर्जी एफिशेंसी के हिसाब से 100 आवर्स में 68 यूनिट्स इलेक्टरिसिटी कंजियूम करेगा और और अमित के 5 स्टार इंवर्टर AC के केस में 100 आवर्स में 54 यूनिट्स इलेक्टरिसिटी कंजियूम होगी तो उसका बिल 432 रुपीज आएगा वो अमित के बदले हर 100 आवर्स में 112 रुपीज सेव करेगी अब हम बात करते हैं यूसेज के बारे में अगर दोनों एक टिपिकल डेली के घर में ये AC यूस करते हैं जिसमें पूरे सिजन में around 1600 आवर्स AC चलता है तो अमरिता अपने AC से हर साल around 1800 रुपीज की सेविंग कर पाएगी Finance के इसाब से अमरिता को अपने 10,000 के investment को compensate करने में 5 साल से ज़्यदा का time लग जाएगा अब माल लीजिए कि ये दोनों ACs मुंबई के किसी जिम के लिए गए हूँ जहां ये पूरे साल में 3000 से भी ज़्यादा unit electricity consume करेंगे तो हर साल अमरिता 3360 रुपीज बचाएगी और 3 साल में ही उसका investment compensate हो जाएगा यहां हमें ये ध्यान रखना होगा कि आपकी budget, electricity की rate और आपके usage पर depend करती है लेकिन money के लावा एक और important चीज है कि आप जितनी कम बिजली खर्च करने वाला AC खरीदेंगे उतना ही environment पे कम negative effect पड़ेगा और साथ ही में देश को electricity की production capacity पर उतना ही कम खर्च करना पड़ेगा I hope ये वीडियो आपको सही star rating वाला AC खरीदने में help करेगा ऐसे ही और informative वीडियो देखने के लिए इस चैनल को subscribe करना ना भूले